तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। 3 सितंबर को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुरादाबाद के दौरे पर पहुंचेंगे। वहीं मुख्यमंत्री के दौरे को लेकर जिला प्रशासन तैयारियों में जुटा हुआ है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जनप्रतिनिधियों और पार्टी के पदाधिकारियों से मुलाकात करेंगे और मंडल स्तरीय अधिकारी और जनप्रतिनिधियों के साथ विकास कार्यों और कानून व्यवस्था पर चर्चा करेंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री योगी प्रधानमंत्री आवासों, मैनाठेर गौशाला और इलेक्ट्रॉनिक चार्जिंग स्टेशन लाकड़ी फाजलपुर का भी निरीक्षण करेंगे, जिसके बाद मुख्यमंत्री बिजनौर के लिए रवाना हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 2 दिवसीय दौरे पर कल बिजनौर पहुंचेंगे। यूपी के सीएम सबसे पहले मंडावर रोड स्थित नवनिर्मित पुलिस लाइन का लोकार्पण करेंगे। साथ ही मुख्यमंत्री एक विशाल जनसभा को भी संबोधित करेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दौरे को लेकर जिला प्रशासन तैयारियों में जुट चुका है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 3 सितंबर को दौरा करने के बाद रात के समय आपको बता दें कि पीडब्ल्यूडी गेस्ट हाउस में पार्टी के कार्यकर्ताओं और विधायकों से योजनाओं को लेकर बातचीत भी करेंगे। 4 सितंबर को सुबह 10:25 पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बिजनौर के स्वेहेड़ी में बन रहे मेडिकल कॉलेज का भी जायजा लेने के लिए पहुंचेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सुरक्षा में किसी भी तरह की कोई चूक ना हो, इसके लिए जगह जगह पर सीसीटीवी से नजर रखी जाएगी।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी कल यहाँ बिजनौर में 2 दिवसीय दौरे पर रहेंगे और वहीं आपको मैं दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके की तैयारियाँ यहाँ सरकारी अमला द्वारा की जा रही हैं। पूरी सरकारी मशीन जो है तैयारियों में जुट चुकी है और एक एक चीज़ को खास तौर पर देखा जा रहा है। वहीं मुख्यमंत्री की अगर हम बात करें तो मुख्यमंत्री कई कार्यक्रम में यहाँ बिजनौर में शामिल होंगे। वहीं कलेक्ट्रेट सभागार का नया कक्ष जो है उसका भी लोकार्पण करेंगे। और यहाँ अब मैं इस समय सभा स्थल पर मौजूद हूँ और सभा स्थल पर मैं दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से यह स्टेज बनाया जा रहा है और कितने लोग यहाँ पर मौजूद रहेंगे। अगर हम बात करें 2 दिवसीय दौरे की तो रात्रि में यहाँ मुख्यमंत्री जो है विश्राम करेंगे बिजनौर की गेस्ट हाउस में और वहीं अपने कार्यक्रम को अंजाम देंगे। कैमरा पर्सन सोनू के साथ मैं दानिश मिर्जा, Network10 बिजनौर।
मुरादाबाद पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। सीएम योगी आदित्यनाथ का सिर काटने और 2 करोड़ का इनाम देने का मैसेज वायरल करने वाले आरोपी को गिरफ्तार किया है। पुलिस की पकड़ में आए आरोपी का नाम संजय सैनी उर्फ संजू है। पुलिस ने गिरफ्तार आरोपी को जेल भेज दिया है। वहीं पुलिस ने बताया कि प्रेमिका से शादी नहीं होने से परेशान संजय ने आत्मप्रकाश को फंसाने की नीयत से फेसबुक आईडी बनाकर और उसका पुराना फोन नंबर आईडी में लिखकर धमकी भरे पोस्ट किए थे।
आज जैसा कि विदित है आप लोग को कि कुछ टाइम पहले एक आत्मप्रकाश पंडित नाम की एक आईडी बनी थी, जिसमें 13/8 से लेकर 17/8 तक मुख्यमंत्री जी, प्रधानमंत्री जी और देश के विरुद्ध अलग अलग टाइप की कमेंट्स पोस्ट किए गए थे, जिस पे शिकायत हुई और एक मुकदमा लिखा गया था।
हापुड़ के गढ़मुक्तेश्वर के गांव नयाबास में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया, जहां कुछ अज्ञात बदमाशों ने गांव के बाहर बने एक फार्म हाउस की दीवार पर एक धमकी लिखी, जिसमें बदमाशों ने खेतों से इकट्ठा किया अवैध असला नकदी ना लौटाने पर बच्चों को उठाने की धमकी दीवार पर लिख दी, जिसे देखकर ग्रामीणों में हड़कंप मच गया। वहीं इस मामले की सूचना पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट गई है।
नाम लोकेश है मेरा, <clears throat> नगर पालिका वार्ड नंबर 16 नयाबांस, सभासदपति।
क्या क्या मामला हुआ?
यहाँ चारा लेने औरतें आती हैं, उन्हें आदमी मिल रहे हैं ये बताया जा रहा है। जगह जगह आदमी 2-3 बंदे भी परेशान करे हैं उन्होंने, और पुलिस टीम भी है, वन विभाग से भी टीम आई हुई है। वे सब
जांच में क्या क्या मिल पाया? जांच
जांच में एक चार्ट बना के उन्होंने लिखा है कि हमारा सामान चोरी, 6 राइफल, 3 चाकू और जूते बरामद चोरी हुए हैं।
क्या लिखा है? पुलिस का क्या कहना है इस मामले में?
पुलिस संज्ञान में ले रही है, जांच पड़ताल में लगी हुई है।
गाजियाबाद के थाना विजयनगर पुलिस ने अंतर्राज्यीय वाहन चोर गैंग के 3 लोगों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। आरोपियों के पास से 15 बाइक समेत अवैध हथियार जब्त किए गए हैं। इनका एक साथी बाबू उर्फ चिराग पुलिस गिरफ्त से फरार है। हालांकि पुलिस जल्द ही बाबू की गिरफ्तारी में लगी हुई है। इस पूरे गैंग का सरगना राजा उर्फ मुकेश नोएडा के बिसरख थाना क्षेत्र का रहने वाला है, जो दोपहिया वाहन को चुराता था और अपने साथियों के साथ मिलकर गाड़ियों को कबाड़े में बेच दिया करता था।
देखिए, थाना विजयनगर पुलिस टीम को बड़ी सफलता मिली है। कल शाम को चेकिंग कराई जा रही थी पूरे क्षेत्र में, जैसे कि अमूमन होती है, तो 9:30 बजे के लगभग 3 वाहन चोर जो हैं गिरफ्तार हुए हैं। इनमें जो गैंग का सरगना है राजा उर्फ मुकेश, ये थाना बिसरख नोएडा का रहने वाला है। इनका दूसरा साथी रोहित उर्फ इक्का थाना बादलपुर क्षेत्र नोएडा, सुमित उर्फ दिवनेश बमेड़ा थाना कविनगर क्षेत्र का रहने वाला है और इनका एक अन्य साथी जो प्रकाश में आया है बाबू उर्फ चिराग थाना मंडौली का रहने वाला है, जो वर्तमान में अभी फरार चल रहा है। इस पर हमारी पुलिस टीम लगी हुई है।
तो शाहजहांपुर में एक तेज रफ्तार अनियंत्रित कार डिवाइडर से टकराकर पलट गई। घटना नेशनल हाईवे 24 स्थित थाना कटरा क्षेत्र की है। हादसे में एक युवक की मौत हो गई, वहीं 3 दोस्तों की हालत गंभीर बताई जा रही है। घायल तीनों युवकों को इलाज के लिए बरेली रेफर किया गया है, जहां उनका इलाज किया जा रहा है। मामले में बताया जा रहा है कि कार सवार चारों दोस्त बरेली घूमने जा रहे थे और इसी दौरान ये हादसा हो गया।
चलिए फिलहाल रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे, आप देखते रहिए Network10. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। फिरोजाबाद बस और कंटेनर में टक्कर हो गई। बताया जा रहा है कि कंटेनर के चालक को नींद आने की वजह से ये हादसा हुआ। हादसे में 4 लोग घायल हो गए, साथ ही कंटेनर चालक और कंडक्टर की मौत हो गई। फिलहाल घायलों का इलाज जारी है। आपको बता दें कि हादसे के वक्त बस में लगभग 60 लोग सवार थे। पूरी घटना आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की बताई जा रही है। तो मुजफ्फरनगर में प्रसव पीड़ा के दौरान एक महिला की मौत हो गई। महिला की मौत के बाद परिजनों ने हंगामा कर डॉक्टर पर लापरवाही का आरोप लगाया है। हालांकि महिला की मौत के बाद झोलाछाप डॉक्टर नर्सिंग होम में ताला लगाकर फरार हो गया। मामले की सूचना पर पहुंचे पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। बुढ़ाना थाना क्षेत्र के तहसील के सामने का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। खबर बदायूं के अलापुर थाना क्षेत्र से है, जहां कुएं से बकरी निकालने के लिए कुएं में गए अधेड़ की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि कुएं की जहरीली गैस से अधेड़ की मौत हो गई है। वहीं लगभग 4 घंटों से ज्यादा समय तक कुएं के अंदर अधेड़ बेहोश पड़ा रहा। सूचना के बाद मौके पर पुलिस ने अधेड़ का रेस्क्यू कर उसे बाहर निकाला, जिसके बाद इलाज के दौरान अधेड़ की मौत हो गई। वहीं घटना से परिजनों में कोहराम मच गया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। तो मुजफ्फरनगर जिले में जानसठ कोतवाली क्षेत्र के गांव तिसंग में 4 दिन पूर्व नौकर की गर्दन काटकर हत्या कर दी गई थी। मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। एसीपी देहात अतुल कुमार श्रीवास्तव ने बताया कि हत्या में शामिल 2 अभियुक्त इरफान और दानिश को गिरफ्तार किया गया है। साथ ही हत्या में इस्तेमाल होने वाले छुरा बरामद कर लिए गए हैं।
के दिनांक 29/8/2022 को एक व्यक्ति की डेड बॉडी गन्ने के खेत में मिली थी, जिसकी पहचान जयप्रकाश उर्फ इस्लाम के रूप में हुई थी। वो उसका गला काट करके हत्या की गई थी। चौकीदार की एप्लीकेशन पे तत्काल अभियोग पंजीकृत किया गया था। पंचायत और पोस्टमार्टम की कार्रवाई की गई थी। अज्ञात व्यक्तियों के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत किया गया था। सीओ जानसठ और इंस्पेक्टर जानसठ की टीम ने इसको चैलेंज के रूप में लिया।
मुजफ्फरनगर में शिक्षक पर कार्रवाई की मांग को लेकर प्रदर्शन किया गया। आपको बता दें कि शिक्षक की पिटाई से कल छात्र बेहोश हो गई थी, जिसके चलते शिक्षक बहिष्कार की मांग को लेकर छात्रों ने प्रदर्शन किया। वह इंटर कॉलेज के गेट पर छात्रों ने प्रदर्शन किया। तो छात्रों ने प्रदर्शन किया, शिक्षक पर कार्रवाई की मांग को लेकर के ये प्रदर्शन किया गया। शिक्षक की पिटाई से छात्र बेहोश हुआ था। यूपी के मुजफ्फरनगर से ये जानकारी आपको दे रहे हैं और छात्रों ने प्रदर्शन किया। तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि छात्र प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। आगरा के बाह पिनाहट क्षेत्र में चंबल का पानी उतरा तो बाढ़ से प्रभावित गांवों में तबाही के निशान दिखने लगे और खेत खलिहान उजड़ चुके हैं। बाढ़ की चपेट में आए कच्चे मकान ढूंढने से भी नहीं मिल रहे हैं। कई परिवारों के आशियाने तबाह हो चुके हैं। वहीं पानी कम होते ही गांव में कीचड़ और गंदगी का अंबार लगा है, जो कई बीमारियों को जन्म दे रहा है। आलम यह है कि स्थानीय लोग प्रशासन की व्यवस्था से नाराज हैं। वहीं शहर के सरकारी अस्पतालों में देहात बाढ़ क्षेत्र से आने वाले मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है।
हम तो ये कहेंगे घर से बेघर हो गए लोग, अब कोई खाने पीने का, रहने बसने का कोई यहाँ इंतजाम नहीं, न कोई अधिकारी न कोई यहाँ अपर आया।
कई बता रहे हैं गांव में घर गिरे हैं।
इतने घर गिरे हैं कि किसी किसी के लिए तो रहने के लिए, रोटी बनाने के लिए जगह नहीं है।
एक गांव में घर गिरा था, वीडियो भी वायरल हुआ था, कितना नुकसान हुआ है?
उसका मेरी शायद में 10-12 लाख रुपए से कम नहीं है।
चंबल की बाढ़ आने से हमारे घर मकान सारा टूट गया, फट गया और इतनी टीन टप्पर हैं सारे और गल्ला बह गया, भुस लकड़ी बह गई और फसल का नष्ट हो गया सारा कुछ। कोई मुआवजा मिल नहीं रहा है सरकार से और न कोई यहाँ दवा फवा वाले डॉक्टर आते हैं चले जाते हैं।
गांव में बीमारियां फैल रही होंगी, पानी घटा है, गंदगी पड़ी हुई है।
हाँ, बहुत गंदगी फैली हुई है।
सर देख रहे हैं आप, चारों तरफ कीचड़ फैला हुआ है, चारों तरफ गंदगी है, कोई व्यवस्था नहीं है, डॉक्टर की टीम आ नहीं रही है, आ भी रही है तो वो भी 1 घंटा बैठेंगे। पशु देख रहे हो, पशु बीमार पड़े हैं, कई पशु तो मर रहे हैं और बीमारी इतनी बुरी तरह फैल चुकी है कि कई लोगों को बाहर जाना पड़ रहा है दवाई के लिए।
आगरा के पिनाहट चंबल नदी में आई बाढ़ के बाद बर्बादी के निशान देखे जा रहे हैं। ग्रामीणों के आशियाने तबाह हो चुके हैं। चंबल नदी के सैलाब ने किसानों की फसलों को बर्बाद कर दिया है।
बाढ़ का सैलाब तो चला गया, लेकिन गांव में बर्बादी के निशान छोड़ गया। ग्रामीण परेशान हो रहे हैं। ग्रामीणों के द्वारा बताया गया है कि परिवार को पालने के लाले पड़ रहे हैं। अभी भी ग्रामीण तंबुओं में रह रहे हैं, क्योंकि गांव से बाढ़ का पानी तो चला गया, लेकिन गांव में कीचड़ के ढेर लगे हुए हैं। गांव में संक्रमण फैलने का खतरा बना हुआ है। प्रशासन का कहना है कि ग्रामीणों की मदद की जाएगी। ग्रामीण लगातार मांग कर रहे हैं गांव में साफ सफाई की जाए। कई ग्रामीणों के कच्चे मकान तबाह हो चुके हैं। ग्रामीणों का ऐसा मानना है कि जिस तरीके पर चंबल नदी का जो सैलाब आया, उनका सब कुछ बर्बाद करके चला गया। नरेश धाकरे, network 10, आगरा।
चलिए फिलहाल रुकते एक छोटे से।